और आपको दादे NCC के बीश प्रधान मंतरी नरेंद्रमूदी संबोधित करें केरल में बीशन बात के बाप राहत और बचावकारियों में NCC के केनेश का योगदान बहुत सरानी है सयोग और समर्पन का जो पाँठ आपने यहां सिखा है उसको आपने केरल में मुश्किल में फसे सजनों को राहत देने में अमल में लाया मुझे भी स्वास है का आप इसी प्रकार अपने दाइटों को निभाते रहेंगे साथियों दो दिन पहले ही हमारा गन रंत्रा ने सत्तनवे वर्ष्ण कदम रखा है पहले राजपत पर और आज यहां पर आपके चहरे की चमक और आपके अनुशासन की जलकिया मैंने में और उन जलकियों में मुझे नए भारत का कदम ताल बिटता है पुरे आत्म विस्वास के साथ सीना चोड़ा किये मस्तिस का उंचा रखे राज के गवरों के लिए तत्वर यसीम उर्जा उत्सा देने वाले होते हैं आपका ये जोश आपका ये उत्सा ही है जिसके खारण भारत आज नए आत्म विस्वास से भड़ा है आज दुनिया कह रही है कि भारत ना सिर्फ अंभावनाओं से भड़ा हुआ देश है बलकि उनको साकार भी कर रहा है का जोँ देश के अर्थ वबस्ता हो या फिर दुश्मन से निपटने का हमारा सामर्थ हर स्तर पर हमारी छम्ताओं का विस्तार हुआ है हमारी सेना ने इस पस्त संदेश दिया है कि हम छेड़ते नहीं है लेकिन किसी ने अगर छेड़ा तो हम उसे छोड़ते भी नहीं है हम शांती के प्रबल समर्तक है लेकिन राष्ट रख्षा के लिए कोई भी कदम उठाने में हम चुकेंगे नहीं यही कारण है कि बीते साड़े चार वर्षों में देश के रख्षा और सुरख्षा को सरवों परी मानते हुए अनेक महत पुण फैसले लिए गए साथियों भारत दुनिया थे उन चुनीदा देशों में सामिल हुआ है जिसके पास जल ठाल और नबसे परमाणू हमले और आत्म रख्षा करने की च्छमता है इसके अलावा दसकों से लटके पड़े लड़ा को विमानों और अधुन उक्तोपव से जुड़े समझोतों को जमीन पर उताना गया है देश में भी मिसाइल से लेकर टैंक, गुलावारूर और हेलिकॉप्र बनाए जा रहे है मैं देश आप युवासाथियों को आसुस्त करता हूं कि आने वाले समय में हर वो बड़ा और कड़ा फैसला लिया जाएगा जो रास्त की सुरक्षा के लिए जडुजी है अगर रास्त सुरक्षिफ रहेगा सक्षम रहेगा तभी युवाँ अपने सपने साखार हो पाए कर पाएगा साथियों आप यहां देश के अलग-अलग छेत्रों से आएगे आप में सहने एक छोटे-छोटे गउओं और कस्पों से हैं अलग-अलग कुश्च भूमें से हैं मुझे आप सभी के परिशम का एसास है आपके समर्पन का एसास है मैं आप तो सिर्फ यही कहूंगा कि यही परिशम हम सभी को समर्थ बनाता है हमारी निव को ठोस करता है परिशम का क्या परड़ाम होता है कि जानने के लिए NCC के आप सभी के डेश को बहुत दूर जाने की जरुवत नहीं है आपके भीतर से ही अनेक साथ्यों ने आलमे ही अद्बूर होसला दिखाते हुए देश को गवरों के पल दिये है परवता रोहन और ट्रेकिंग जैसी सासिक गतिवीतियां हो या फिर खेल के मैदान पर तिरंगर लहरा नेखा काम अनेक कड़ेक्स आगे आए नौर्थ इस डारेक्टर की कड़ेक्स हिमा दास को तो आज दुनिया गवरों कुरवरुप से जानने लगी धान के खेतों में दोड़ते दोड़ते खेतों की पगड़न्यों पर संतुलन साथते हुए हिमा दास आज इसतर पर पहुँची है अभाव को अउसर बनाते हुए हिमा ने पहले जूनियर एथलेटिक्स चेंपिएंशिप में और फिर एश्याई खेलों में देश को गवरवान मित किया है ऐसी अनेक युवा प्रतिभाओं को जब मैं देखता हूं जब उनसे मिलता हूं तो मेरा भरोसा तो मजमूद होता ही है इस भरोसे को और ससक्त करने की उर्जा भी मिलती है साथ्यों सपने देखना और आकांचाओं को उड़ान देना यही युवा की पहचान होती हैं यही उसकी स्वाभावित प्रवर्ति होती हैं अपने सपनों और आकांचाओं को और उचा उड़ने दीजिए अपने प्रयासों का पुरा विस्टार दीजिए वर्तमान सरकान तेश के हर युवा को हर सपने देखने वालों के साहत कंद्र से कंदा मिला करके खड़ी है और कदम से कदम मिला करके चलने के लिए तयार है नया भारत हर कर्वयोगी को संबान देगा आउसर देगा आप सभी साथी जब देश की वर्टफोर्स मेंस जाने के लिए तयार है तब मैं आपको ये भरोसा देना चाहता हूँ आपने किस परिवार में जन्म लिया आपकी जानपान फान किस से है आपकी आर्थिक स्थिति कैसी है इसके आधार पर आपका भविच्चताय नहीं होगा आपका कौशल आपका आत्मी विश्वास आपके पैर के च्छाले ही आपको परिणाम देदेवाने है साथी इस परंपुणा को तोड़ने के लिए समाज में हर प्रकार के असंतुलन असमानता को पाटने के लिए एक सार्थक प्रयास जरूरी है भी आइट में नहीं इप्रियाई याने एवरी पर्षन इजिंपोर्टन्ट इस समस्कार को मजबूत करने का प्रयास लगातार्थ हो रहे है गाड़ी के उपर से लाल मत्ति हटाई गई है अब दिमाग से भी जटका इसको हटाने की कोशिक की जा रही है आप आस्वस्तर है आपके सपनों को आपके आकांशाओं को सिर्फ अभावों और परिस्तितियों के कारन समा आपके नहीं होने दिया जाएगा ताथियों अवसरों की समानता की जब जब बंगताती है तो एक महत्तों कुण दिशय हमारी बेटियों से भी जुड़ा है मेरे साथ में बैठे आप तमाम चड़े चाहे वो बेटे हो या फिर बेटियां आपके जोश्क में और आपके सामर्थ में कोई अंतर नहीं है बेटियों को हर प्रकार के उसर से जोड़ना हमारी सरकार की प्राफ्विक्ता है बीते साड़े चार वर्सों में बेटियों को वर्ट फोर्ट में प्रोटसान देने के लिए अनेक कदम उठाए गए बेश के अंतरिक अंतरिक इलाकों में कानून ववस्ता को बनाये रखने के लिए शहीद हुए हजारों पुलीस और फुरक्षावलों के स्मुर्टी में इस मारक का निर्मान हुआ है आप सभी अलिपूर रोल पर बने बाबा साब भीम रावां अमबेड करके परी निर्मान थल पर भी जा सकते हैं साथियों इस जगए हैं दिल्नी की नई पहचान बन रही है सरदाथ पुटेल का नयास महारक दिल्नी में बना है डिजिटल मुजियम बनाया गया है इन जग़ों पर आपको इत्याद से जुड़ी अनेक महान विक्तितों से जुड़ी जानकार या तो मिलेगी कि आपके इस उर्जा से न्यू इंडिया का नया जोश और बुलन्द होगा आने वाले महने में एक और नजराना और एक प्रेनास खली लंबे इंतिजार के बाद देश को सुप्रत होने वाली है आज़ाजी के बाद देश के लिए मरने मिटने वाले हमारे जीर जवान हमारे सेना के जवान एक राष्टी अतर का वाग मेमोरियल देश इसकी प्रतिक्षा कर रहा था देश के जवान प्रतिक्षा कर रहे थे जीरों के परिवार जनों की स्वाभावी प्रतिक्षा थे लंबे अर्शे से वो भी अच्का पड़ा था ये काम सालों पहले होना चाहिए था लेकिन सरकार नाने के बाद हमने वो फैसला लिया अब वो पूर्णता पर है और फरवरी महिने में देश के वीर बलिडानियों जिन्होंने उच्चे बलिडान दिया है सरवच्चे बलिडान दिया है ऐसे वीरों के स्मृति में भार्ट का एक राष्ट्रियस्तर का वार मम्मोरिया करीब करीब तयार हो चुका है अरीवेर महिने में उसे भी लोकारपन करने का आउसर मिलेगा और देश के हमारे इंवीज जमानों को सम्मानित करने का सवभाग्य मिलेगा मैं फिर एक बाप आप सब को बहुत बहुत शुक्तावनाई देता हूँ यह अवसर हमारी सोच को बदलता है महिने भर का ये वास्तव्य राष्टियत स्थर्प में ले जाती है हर सोच में हम उमारे देश के लिए कह सोचते हैं सर्व अपना गंग अपना महला अपने जाती भिरादिरी नहीं देश के संदर्प में सोचने के लिए यह आउसर देता है किसी भी देश का बड़ा बनना आगे बनना इस पहत्त में निर्भर है कि भांगतिये समाज वबस्ता में एक्ता का सुत्र कैसे बंधे हुए हैं लोग उस राष्ट की प्रज़दी का दूसरा आधार है वो कितना आशावादी है कितनी आकांचाओं से बड़ा हुआ है मेरा आशा की गर्त में डुबा हुआ समाज ने कभी खुद को उपर ले जा सकता है ने कभी देश को उपर ले जा सकता है आज मैं गर्व के साथ कहता हूँ सबासो करोन हिंदुस्तानी नई आशा, उमंग और आतांचाओं से बड़े हुए और इसके कारण मिले लगता है कि मेरा देश नई उचाईयों को पार करके रहेगा सपनों को साकार करके रहेगा और जिन सपनों को लेकर के देश के आजादी के जिवानों ने आजादी का जंग लड़ा था उन सपनों को पूरा करने का बस अब शुरू हो चुका है आईए हम सम मिल करके भारत मां का जयकार का नाज करते हुए उन सपनों को एक नई उजा दे नई ताकत दे नया संकल्प करे मेरी जाच बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत भख धन्वाद